तबी को जाएंद आज की इस वीडियो में बात करने वारे हैं कि जो आज जो हम बोले थे कि भाई साम में ही तोरित जो कमिटी बठाई गए थी थी बिहार स्त्रकर के द्वारा आयोग के द्वारा उसका क्या निश्चार्श निगला जो एडीजी सर है वो क्या बताए उसने कम पेपर में भी दिया होका पेपर में भी आपको पूरा संग्यान लिया गया यह झूम प्रूंख एक का यूखना कि की सटत्री कारवाई के जागा जहां बीक पकड़ा नीज पेपर है उसमें भी आपका देदिया की पेपर लीख है वाकि हर घर के हमने हर इंसान के मुवाइल में जो मतलब पुलीस से संबंधी नहीं है उसके पास भी आपका आंसर की आ गया है तो यह कैसे आ सकता है जब आपने बोर्ड में आपने जो कोर्षण बनाया तो जलती है आप भी इसमें जिम्मेदार है चाहा आला कि यह बात को सीजबी सीन एक्सेट भी करा है और यह बात कहा भी है कि जतना हो सके मतलब कि जिस जिस इनसान की भागिदारी है जो भी इस तरह से मतलब किया समाजी दॉतों को फैदाने मदद कर रहे हैं उन सब्सकों तु तो इसके उपर बात रहा कर पेपर लिग की तो इसके उपर बहुत जट निरनाय आने वाली है आपको अगले दिन तक इसका निरनाय आजाए या नहीं होगी ठीक फिर से एक्जाम जो है पन्दा करवा जाएगा या फिर इसी महीं आपका रिजल्ट दे दे जागा ठीक है और दूसरी बाद इस कमीटी में निरनाय लिया गया कि अगली जो अग्याम होने वाला है आपका साथ अटुवर और पंदा टुवर का इस दो एक्जाम में यह गलती ना हो हालाके इस पहले वीडियो में बना बना चुके उसमें हम बोले भी है कि अगर इस गड़ती से कर सरकार नहीं सेकी इस गड़ती से कर आप आयोग नहीं सेकी तो डेफिनेटली साथ वाला जो एक्जाम है उसमें भी आपका पेपर वायर होने वाला ठीक है चुकि सेटर लोग जो भेचोग भी धांदली वकारा करते हैं आज समाई कत्वों को बढ़ावा दे रहे हैं वो भाई आपको कहीं भी बिहार में होता ठीक है तो डेफिनेटली इसका जो आंसर की वायर होता इसमें कहीं नहीं कहीं आपका बिहार सरकार और उसके आयोग भी जिम्मेदार हैं इस बात को एक्साप्ट भी करते हैं हालाकि पेपर रद की बात की जाए तो पेपर रद के बारे में जो भी निलना होगा आपको कल साम तक पता चल जागा अगर पेपर रद जैसे कोई भी मतलब की निव्ज आती है तो हम डेफिनेटली वीडियो के माधम से बताएंगे बागे अगर आप चैनले पर नए हैं त चैनले को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करते जागा मिलते हैं नेक्स्ट अप्डेट के साथ तब तक के लिए जाहिं बेश्ट अप्ला गुड़ लाग